Hello everyone, my name is Chitransh Dadhich and I am going to be your friend और your companion, आपका साथी और आपका दोस्त बनने वाला हूं मैं। और आज हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं, हम लोग 11th class की इंग्लिश आज हम लोग गाइस स्टार्ट करने वाले हैं। आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे, काफ़ी डिमांड थी कि सर 11th का भी सिलेबस जल्दी से जल्दी स्टार्ट कीजिए। तो आज हम लोग आपके 11th का जो भी काम है पूरा स्टार्ट करने वाले हैं इंग्लिश का। और इसमें सबसे फर्स्ट जो मैं आपके लिए चैप्टर लेके आया हूँ वो चैप्टर है Hornbill, जो बुक है आपका, उसका चैप्टर नंबर फर्स्ट है, जिसका फर्स्ट लेक्चर आज हम कवर करने वाले हैं, The_Portrait_of_A_Lady। The_Portrait_of_A_Lady जो है वो एक इस तरह का चैप्टर है जहां पर एक वृद्ध महिला कैसे अपने पोते का बहुत अच्छे से ध्यान रखती है, अपने गांव में रहते वक्त किस तरीके से उसे अच्छे संस्कार देती है, उसको पूरा का पूरा पोर्ट्रे किया गया है। साथ में जब वो वहाँ से निकल के शहर में चले जाते हैं तो दादी और पोती जो पोता जो है उसके रिलेशन में किस तरह के चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं, कैसे उनका रिश्ता बदल जाता है और बदलने के बाद लास्ट में क्या होता है, वो सब हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं। I hope आप लोग इस चैप्टर को ना केवल समझें बल्कि महसूस भी करें, मेरी यही कोशिश रहेगी। तो without any delay let's start our chapter guys. चलिए तो देखते हैं हमारे चैप्टर में सबसे पहले क्या आता है। My grand mother, मेरी दादी माँ। तो ये जो चैप्टर हम देखने वाले हैं इसका जो राइटर है, हम मानेंगे कि जो पोता है वो अपने नज़रिए से सारी चीज़ें बता रहा है और उसी के प्रोस्पेक्टिव या पॉइंट ऑफ व्यू से हम पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ पर देखने वाले हैं। My grand mother, मेरी दादी माँ, लाइक एवरीबडीज ग्रैंड मदर, हर किसी की दादी माँ की तरह है बिल्कुल, वॉज एन ओल्ड वुमेन, वो एक वृद्ध महिला है। She had been old and wrinkled, वो काफ़ी समय से बूढ़ी भी हैं और उनका चेहरा कैसा है, झुर्रीदार है, उसके चेहरों पर, चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ गई है ओल्ड एज की वजह से। For the twenty years that I had known her, जो कि मैं उन्हें 20 सालों से जानता हूँ, यानी पिछले 20 सालों से जब से मैं उन्हें देख रहा हूँ। People said that she had once been young and pretty, लोग कहते हैं कि एक समय में बहुत युवा थी और बहुत ही प्यारी थी। And had even had a husband, और उनका एक पति भी था जो हमारे एक्चुअली दादाजी कहलाएंगे। But that was hard to believe, लेकिन उनकी वृद्धावस्था को देखकर, उनके बुढ़ापे को देख करके ये मानना ही मुश्किल हो जाता है कि वो कभी युवा भी रही हैं या कभी जवान भी रही हैं या उनका कभी कोई पति भी रहा होगा। ऐसा लगता है कि जब से मुझे याद है, मेरी सबसे पुरानी याद को भी अगर मैं ले लेता हूँ, उसमें भी मैंने इन्हें ऐसा ही वृद्धावस्था में या इसी तरह के बुढ़ापे में मैंने इन्हें देखा है। तो मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता कि पहले कैसे दिखते होंगे या इनके हस्बैंड कैसे होंगे। But that was hard to believe, लेकिन इस पर विश्वास करना मुश्किल है। My grandfather's portrait, मेरे दादाजी का जो चित्र है, जो पोर्ट्रेट है, एक उनकी फोटो जो है, रूपचित्र hung above the metal metal piece. Metal piece वो होता है, अंगीठी बोलते हैं, है ना, हिंदी में क्या कहा जाता है उसे, अंगीठी, जहां पर आग वगैरह जलाई जाती है घर को गर्म रखने के लिए। उसके ऊपर का जो स्थान है उसे अंगीठी के ऊपर का स्थान, मेटल पीस के अबव स्थान कहलाता है। तो वहां पर उनकी फोटो लगी हुई है इन द ड्राइंग रूम, और हमारे ड्राइंग रूम में यानी कि हमारे अतिथि कक्ष के अंदर। He wore a big turban, उन्होंने एक बड़ा सा साफा पहन रखा है उस फोटो के अंदर। And loose fitting, fitting clothes, और ढीले ढाले जो कुर्ते पजामे हैं, कपड़े हैं, उस तरह के कपड़े उन्होंने पहन रखे हैं। His long white beard, उनकी बड़ी बड़ी सफ़ेद दाढ़ी है। Covered the best part of his chest, यानी कि उनके चेस्ट के ऊपरी हिस्से तक वो आती है। And he looked at least a hundred year old, वो कम से कम, एटलीस्ट का मतलब क्या है, कम से कम उस फोटो में भी वो कितने दिख रहे हैं कि कम से कम सौ साल के हैं। He did not look the sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन, वो इस तरह के, सॉर्ट ऑफ का मतलब क्या होता है, इस तरह के इंसान या इस तरह के प्राणी नहीं लगते कि जिनकी कोई एक बीवी होगी या बच्चे होंगे। He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren, और उन्हें देख करके ऐसा लगता है कि इनकी पत्नी या बेटा तो नहीं हो सकता, लेकिन इनकी एज और इनकी फोटो देख करके ऐसा लगता है कि इनके पास पोते ही पोते हो सकते हैं, पोते पोतियाँ, यानी ग्रैंड चिल्ड्रन का मतलब क्या क्या हो गया यहाँ पे कि पोते या पोतियाँ ही यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। As for my grandmother being young and pretty, और जैसा कि मेरी दादी के बारे में है कि वो यंग और प्रिटी थी, the thought was almost revolting, यानी कि ये जो विचार है ये मेरे मन में हलचल पैदा कर देता है, यानी कि मुझे सोचने को मजबूर करता है कि यंग और प्रिटी होने में वो अगर दिखते होंगे तो कैसे दिखते होंगे, यानी कि मैं वो इमेजिन भी नहीं कर पा रहा हूँ, मैं वो विचार भी नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि 20 सालों से मैं उन्हें जानता हूँ, लेकिन जब से मैं अगर अपनी सबसे डिस्टेंट मेमोरी को भी लेता हूँ, कि सबसे दूर की याद भी लेता हूँ अपनी दादी के साथ, तो भी मुझे वो उतनी ही वृद्ध वहाँ पर दिखाई देती हैं। ठीक है गाइस, चलिए अगले, अ, इसके आगे की ओर बढ़ते हैं, अगले पेज की ओर बढ़ते हैं। She often told us the games, वो अक्सर हमें बताती हैं उन खेलों के बारे में। She used to play as a child, जो वो एक बच्ची के तौर पर खेला करती थी। That seemed quite absurd and undignified on her part and we treated it like the fables of the prophets she used to tell us. और वो हमें जिस तरीके के खेल बताती है कि हम लोग जैसे खेलते थे, तो अब, अ, गांव में खेले जाने वाले खेलों के बारे में मैं बताऊं तो मारदड़ी खेली है आपने कभी?
जो राजस्थान के लोग होंगे वो अच्छी तरीके से रिलेट कर पाएँगे। मारदड़ी का मतलब होता है, दड़ी का मतलब होता है बॉल, जो बॉल होती है ना आपकी, उसको मारवाड़ी में या राजस्थानी भाषा में दड़ी कहा जाता है। तो उस बॉल से मार के एक दूसरे को और भाग जाते हैं, और फिर जिसके हाथ में बॉल आती है वो पकड़ता है, फिर वो दूसरे को बॉल फेंक के मारता है, फिर वहाँ से बॉल गिरती है, तीसरा उसे पकड़ता है। तो लोग उसके पास, बॉल के पास भागते भी हैं उसे पकड़ने के लिए कि मैं बॉल उठाऊं और किसी और को मारूं, और उससे दूर भी भागते हैं सेम टाइम में कि अगर किसी और के हाथ में अगर वो बॉल पड़ गई तो सबसे पहले अपने ही चिपने वाली है। आई मेरी बात समझ में? अब ये गेम जो है ये बहुत ही कोई सभ्य खेल नहीं है। आप छोटे हैं, अपने बराबर के हम उम्र के बच्चों के साथ खेल रहे हैं और आप बॉल से उन्हें खींच खींच के मार रहे हैं, उन्हें शारीरिक पीड़ा पहुंचा रहे हैं, तो आप इस तरह के खेल को क्या बोलेंगे? प्लेजरसम तो है नहीं कि बहुत कोई आनंद देने वाला खेल है, लेकिन खेलने में मज़ा बहुत आता है। तो इस प्रकार के खेलों के बारे में जब उसकी दादी बताती थी, अनडिग्निफाइड जो बिल्कुल ही असम्माननीय बुरे प्रकार के खेल हैं, ऑन हर पार्ट वो अपनी तरफ से बताती थी कि वो बहुत इस तरह के खेल थे। We treated it like the fables, और हमें लगता था कि ये खेल ऐसे हैं कि शायद एग्जिस्ट ही नहीं करते होंगे। और हम उन खेलों के बारे में सुन के कैसे मानते थे कि जैसे दादी पुरानी कथाएँ सुनाती हैं, पुरानी कहानियाँ सुनाती हैं, ये खेलों की जो स्टोरी है ये भी बिल्कुल उसी तरह की है। We treated it like the fables, कथाएँ या छोटी कहानी की तरह, ऑफ द प्रोफेट, सिद्ध पुरुषों की, she used to tell us, जैसे कि महान लोगों की कहानियाँ वो हमें सुनाती थी। जैसे कि इस तरह की बुक्स आपने बचपन में पढ़ी होगी, बाल राम कथा या पतली पतली किताबें आती थी, स्वामी विवेकानंद, महात्मा ज्योतिबा फूले, इन सभी के बारे में छोटे बच्चों को इनिशियल स्टेज पर इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए इस तरह की कहानियों की किताब दी जाती है। और इसकी शिक्षा बचपन से ही शुरू हो जाती है। जब हम अपने दादा दादी या नाना नानी से हम लोग क्या करते हैं, कहानियाँ सुनते हैं रात के समय सोने से पहले। तो जैसा कि वो हमें कहानियाँ सुनाती थी, उनकी जो गेम्स या स्पोर्ट्स की स्टोरी होती थी, हम उन्हें भी बिल्कुल वैसा ही समझते थे जैसी वो हमें कहानियाँ सुनाती थी। She had always been short, वो हमेशा से छोटे कद की रही, एंड फैट, मोटी रही, स्लाइटली बेंट, और हल्की सी उनकी कमर क्या थी, झुकी हुई थी। Her face was a criss cross of wrinkles, और उनके चेहरे पर धारियाँ बनी हुई थी क्रिस क्रॉस की, किस रूप में, झुर्रियों के रूप में, running from everywhere to everywhere. अब क्रिस क्रॉस तो है, लेकिन क्रिस क्रॉस तो बिल्कुल एक सीधे वे में होता है, लेकिन मुंह पे जब झारियाँ आती हैं, झुर्रियाँ आती हैं बुढ़ापे के अंदर, तो वो कहीं से भी किसी भी दिशा में जा रही होती हैं, उनका कोई एक प्रॉपर ट्रैक नहीं होता कि दाएं से बाएं जाएगी या ऊपर से नीचे आएंगी, किधर से किधर भी चलती हैं। No, we were certain she had always been as we had known her.
नहीं, वो हमेशा से निश्चित तौर पर इतनी ही वृद्ध थी जब से हम लोग उसने जानते हैं या जब से हमने उन्हें देखा है। कैसी थी? ओल्ड, हमेशा से ही वृद्ध। She terribly old, वो इतनी भयानक रूप से बूढ़ी थी या वृद्ध थी that she could not have grown older, कि अब वो उससे ज़्यादा और बूढ़ी नहीं हो सकती। जितना मैक्सिमम कोई इंसान बूढ़ा हो सकता है उतनी वो हो चुकी थी। And had stayed at the same age for twenty years, और उसी स्टेज पर जिस तरह का स्टेट उनके फेस का और उनका सब कुछ है वो 20 साल से वैसा का वैसा ही रुक गया था। अब ऐसा लग रहा था कि वो और वृद्ध नहीं हो पाएंगे, जितनी वृद्ध हो सकती थी 20 साल पहले ही हो गई, अब इससे ज़्यादा और स्कोप नहीं है आगे वृद्ध होने का। ठीक है, यहाँ पे ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि ऐसा कोई भी कैरेक्टरिस्टिक जो किसी को वृद्ध बताता है या बुजुर्ग या बूढ़ा बताता है वो बाकी नहीं रहा जो उनमें दिखना भी बाकी हो। ठीक है, जो भी ओल्ड एज के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं वो सारे के सारे उनमें दिखाई दे रहे थे। इसलिए हमारा राइटर, हमारा ऑथर जो है वो उस चीज़ को बहुत ज़्यादा पुश कर रहा है, वो उस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रूव करने की कोशिश कर रहा है कि भैया मेरी बात मानो, वो जितनी बूढ़ी दिख रही है बस उससे आगे अब स्कोप नहीं है बूढ़ा होने का। यानी कि मैक्सिमम जो आप देख सकते हो कैरेक्टरिस्टिक्स या चारित्रिक विशेषताएं किसी भी वृद्ध की, वो उसकी दादी में पहले से दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे वो ऐसा कहना चाह रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, she could never have been pretty, कल्पना करने में भी ऐसा नहीं लग रहा कि वो कभी प्रिटी या प्यारी दिखती होंगी, तो वो कभी भी प्यारी हो ही नहीं सकती थी अपने भूतकाल या अपने पास्ट में भी। But she was always beautiful, लेकिन वो हमेशा से दिखने में बहुत ही सुंदर थी। देखिए, प्रिटी होना तो अलग चीज़ है, ब्यूटीफुल होना अलग चीज़ है। आज अगर आप अपने दादा दादी को देखते हैं या अपने नाना नानी को देखते हैं, वृद्धावस्था में लोगों को देखते हैं, हम उनकी गोदी में पले बड़े होते हैं। तो भले ही लोगों के नज़रिए में वो कुछ भी हो, लेकिन हमारे लिए हमारे ग्रैंड पेरेंट्स जो हैं वो हमेशा इस दुनिया के सबसे सुंदर इंसान होते हैं। Always been beautiful. She hobbled, यानी वो लंगड़ाकर, थोड़ी सी लड़खड़ा कर चलती थी। अबाउट the house, पूरे घर में, in spotless white with one hand resting on her waist to balance her stoop, यानी कि एक हाथ से वो पूरे घर को बिल्कुल चमका करके रखती थी, बिल्कुल सफ़ेदी की चमकार बना के रखती थी घर को, और दूसरा हाथ अपनी कमर पर रखती थी जहां से उन्हें चलने में मदद मिलती थी। वाइट यानी बेदाग रखती थी पूरे घर को, with one hand resting on her waist, और दूसरा हाथ उनकी कमर पर आराम दे रहा होता था। टू बैलेंस हर स्टूप, यानी उनके झुकाव को बैलेंस देने के लिए, संतुलन देने के लिए। And the other telling The beard of her rosary, और नहीं तो फिर एक हाथ से वो क्या करती थी, अपनी जो भजन की माला है, यानी कि जो, अ, लकड़ी के मोतियों की माला होती है ना, जिसे अपन माला फेरना कहते हैं, माला फेरने में जो माला काम में आती है, उससे वो अपने क्या करती थी कि भजन करने वाले माला के जो दाने हैं, जो मोती हैं, उन्हें वो घुमाती रहती थी, यानी कि हमेशा माला करती रहती थी, जैसे कि आप इस पिक के अंदर चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं। हर सिल्वर लॉक्स, उसके बालों की चोटियां, अब वृद्धावस्था में है तो बाल कैसे होंगे, ग्रेइश कलर के होंगे, वाइटिश कलर के होंगे, तो उसे क्या कहा गया है, सिल्वर लॉक्स कहा गया है। वर स्कैटर्ड अनटाइडिली, यानी वो अस्वच्छ तरीके से थोड़े बिखरे हुए थे, शैटर्ड थे। ओवर हर पेल, यानी उसके मुरझाए हुए या पीले से, आ, पकर्ड फेस, यानी कि उनके झुर्रीदार चेहरे पे। And her lips constantly moved in unaudible prayers, और उनके जो होठ हैं वो लगातार प्रार्थनाओं में हिलते रहते थे, यानी कि लगातार प्रार्थना करते रहते थे, मंत्र का जाप करते रहते थे, इनऑडिबल, जिसे सुना नहीं जा सकता, यानी कि जो मंत्र का या जो भी प्रार्थना का जाप हो रहा है वो कैसे हो रहा है, मन में हो रहा है, और साथ में वो क्या कर रही है, केवल लिपसिंग कर रही है, केवल मुंह हिला रही है, लेकिन आप पास जाकर कोशिश करोगे तो आपको सुनाई कुछ भी नहीं देने वाला उसमें से। यस she was beautiful, हाँ वो सुंदर थी। She was like the winter landscape, सर्दियों के समय में जैसा पूरा लैंडस्केप सुंदर दिखाई देता है वैसे ही वो दिखाई देती थी। इन द माउंटेन्स, और खास करके ये प्राकृतिक दृश्य कहाँ पर, माउंटेनियस एरिया, एरियाज के अंदर, जहाँ पर पहाड़ हैं उस एरिया में। An expanse of pure white serenity, breathing peace and contentment, और उन्हें देख करके ऐसा लगता था कि दूर तक, जैसे कि, अ, लैंडस्केप का यानी कि ज़मीनी भाग का, ज़मीनी भूभाग का फैलाव होता है दूर तक, प्योर वाइट, पूरा सफ़ेद, बर्फ से ढका हुआ, जो किसे बताता है, सेरेनिटी को बताता है, शांति को, ब्रीदिंग और शांति से सांस लेने को बताता है कि बिल्कुल आराम से, प्यार से, शांति से सांस ले रहे हैं, किसी भी तरह की हसल बसल या भागा दौड़ी नहीं है। पीस, शांति एंड कंटेंटमेंट और संतोष को, यानी कि जिस तरह का लैंडस्केप है वैसी ही मेरी दादी के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। वो बिल्कुल शांत भाव से सांस लेती हैं, अपने जीवन में शांति को धारण करती हैं, साथ ही साथ कंटेंटमेंट यानी संतोष के साथ, संतुष्टि के साथ अपने जीवन को जी रही हैं। इस तरीके से उसने कंपेयर किया है एक बहुत ही सुंदर लैंडस्केप को अपनी दादी के कैरेक्टर्स से। My grandmother and I were good friends, मेरी दादी माँ और मैं, हम लोग अच्छे दोस्त थे।
My parents left me with her when they went to live in city. मेरे माता पिता मुझे अपनी दादी के पास छोड़ गए थे जब वो रहने के लिए शहर में चले गए थे। And we were constantly together, और उनके शहर जाने के बाद मैं और मेरी दादी लगातार या निरंतर कुछ समय के लिए साथ में रहे। She used to wake me up, वो मुझे उठाती थी। वेकअप का मतलब क्या होता है? सोने के बाद सुबह उठाती थी। इन द मॉर्निंग, सुबह के समय में, एंड गेट मी रेडी, और मुझे तैयार करती थी फॉर स्कूल, स्कूल जाने के लिए। She said, उन्होंने कहा, her morning prayers in a monotonous sing song, यानी कि वो कहती रहती थी, वो गाती रहती थी उनकी जो सुबह की प्रेयर्स होती थी, मॉर्निंग प्रेयर्स होती थी, मोनोटोनस यानी कि नीरस, सिंग सॉन्ग यानी कि अपने मन में ही वो बिना उसे महसूस किए दोहराते रहती थी, उसे गाती रहती थी। While she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know. केवल इस उम्मीद में, जितनी देर मुझे नहलाती थी, मुझे कपड़े पहना करके तैयार करती थी, तो वो ये सब क्यों गाती रहती थी सुबह की प्रार्थनाएँ? केवल इस एक उम्मीद में, उनकी केवल एकमात्र ये होप थी that I would listen and get to know it by heart, कि मैं उन प्रार्थनाओं को ध्यान से सुनूं और गेट टू बाय हार्ट का मतलब क्या होता है, मुझे वो याद हो जाएं या मेरे मन में स्थिर हो जाएं और हमेशा के लिए, लाइफ टाइम के लिए मुझे वो प्रार्थनाएं याद रहें। आई लिसन्ड, मैं सुनता था, because I loved हर, क्योंकि मैं उन्हें प्यार करता था, हर वॉइस, उनकी आवाज़ को, but never bothered to learn it, लेकिन मैंने कभी भी अपने आप को परेशान नहीं किया या खुद कभी भी किसी परेशानी में नहीं पड़ा उनको याद करने को लेकर के। यानी कहते हैं ना कि सर कहते हैं कि भाई याद कर लो, पढ़ लो, बट we don't bother, हम अपने आप को इन चीज़ों के लिए परेशान नहीं करते, हम अपने आप को सताते नहीं हैं इन चीज़ों के लिए, चिंता नहीं करते कि हमें उन चीज़ों को याद करना है। तो यहाँ पर भी यही हो रहा है कि दादी जी जो हैं वो बहुत मन से बिना कुछ सोचे समझे प्रार्थनाओं का, प्रातःकालीन प्रार्थनाओं का बार-बार उसके सामने जाप कर रही हैं। लेकिन बालक ऐसा है कि भाई मैं सुन लेता था क्योंकि मुझे उनकी आवाज़ पसंद थी, लेकिन मैं कभी भी ऐसी जहमत नहीं उठाई या ऐसी परेशानी नहीं उठाई कि मैं उन्हें याद करूं या याद करने का प्रयास भी करूं। ठीक है गाइस, नेक्स्ट बढ़ते हैं अगली फ्रेम पे आगे। Then she would fetch my wooden slate, फिर वो मेरी लकड़ी की तख्ती, ऐसी होती है ना जो गाँव में लेके जाते हैं, लेकिन इससे थोड़ी सी अलग है यहाँ वाली। तो वो मेरी वुडन स्लेट यानी लकड़ी का एक छोटा सा पट्टा सा लेकर के आती थी, ऐसी तख्ती लेके आती थी, which she had already washed, जिसे उन्हें पहले से ही उन्होंने धो लिया है, एंड पेस्टेड, और उन पर पोत देती थी। क्या पोत देती थी? विथ येलो चौक, यानी कि येलो कलर की जो पीली मिट्टी होती है ना, तो वो क्या करती थी, उस पर पूरी पीली मिट्टी से उसे लीप करके तैयार कर देती थी। And a tiny earthen ink pot, और एक छोटा सा मिट्टी का बना हुआ इंक पॉट जिसमें इंक रहती थी। एंड अ रेड पेन, और एक लाल रंग का pen. Tie them all in a bundle, उन सबको एक साथ एक बंडल में बाँध देती थी। And hand it to me, और वो मुझे सौंप देती थी। After a breakfast of a thick stale chapati with a little butter and sugar spread on it, और उसके बाद में मुझे खाने के लिए नाश्ता दिया जाता था, एक मोटी सी बेस्वादी, उसके हिसाब से अब बेस्वादी हो गई, उस समय का पता नहीं, बेस्वादी या वैसे आप ये कह सकते हैं कि पुरानी या बासी हुई या थोड़ी देर पहले बनी हुई, ठीक है, ठंडी चपाती भी आप यहाँ पे मान सकते हैं, बेस्वादी अगर आप नहीं मानना चाहते तो, ठीक है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर बेस्वादी कैसे हो सकती है, तो ठीक है बेस्वादी नहीं है तो थोड़े समय पहले की बनी हुई, वैसे बासी के अर्थ में भी कई बार, अ, स्टेल आ जाता है, तो वो मुझे थोड़े समय पहले बनी हुई एक चपाती देती थी, उस पर थोड़ा सा बटर मक्खन होता था और फिर उसके ऊपर वो क्या शक्कर बिखेर देती थी। On it we went to school, मैं उसे ले लेता था, खा लेता था, उसके बाद हम स्कूल जाते थे। She carried several stale chapatis, वो मेरे साथ काफ़ी सारी और चपातीज भी ले लेती थी, विथ हर अपने साथ, फॉर the village dog, किसके लिए लेती थी, गाँव के कुत्तों के लिए लेती थी। गाँव के जो स्ट्रे डॉग होते हैं, आवारा कुत्ते जो होते हैं, उनके लिए वो उन चपातियों को अपने साथ ले लेती थी। My grandmother always went to school with me, मेरी दादी माँ जो है वो हमेशा मेरे साथ स्कूल जाती थी। क्यों जाती थी? Because the school was attached to the temple, क्योंकि वो जो स्कूल था वो टेंपल से यानी कि उस मंदिर से जुड़ा हुआ था, अटैच्ड था। The priest, और वहां पे जो पंडित जी थे, टॉट अस द अल्फाबेट, वो हमें वर्णमाला सिखाते थे, अल्फाबेट सिखाते थे। एंड द मॉर्निंग प्रेयर, और प्रातःकालीन प्रार्थनाएं भी वो वहां हमें सिखाते थे। While the children sat in rows, जहां पर बच्चे जो हैं वो कतारों में या रोज में बैठे रहते हैं, on either side of the veranda, veranda के दोनों साइड, सिंगिंग द अल्फाबेट्स, वर्णमालाओं को गाते हुए, और the prayer in a chorus, और या फिर सामूहिक रूप से एक स्वर में उन प्रार्थनाओं को गाते हुए। चीख चीख कर गाना भी हो सकता है, धीरे गाना भी हो सकता है। कोरस का मतलब होता है एक साथ एक स्वर में मिलकर के गाना। My grandmother sat inside reading the scriptures, और मेरी दादी माँ जो हैं वो मंदिर के अंदर बैठ करके स्क्रिप्चर्स जो हैं, धार्मिक ग्रंथ जो हैं, उन धार्मिक ग्रंथों को पढ़ती रहती थी, उन धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करती थी। When we had both finished, और जब उनकी प्रार्थना या उनका जो स्क्रिप्चर पढ़ना है वो खत्म हो जाता था, मेरा स्कूल खत्म हो जाता था, तो बोथ वर फिनिश्ड, जब हम दोनों का काम पूर्ण हो जाता था, We would walk back together, तो हम चलकर वापस आ जाते थे। This time the village dogs would meet us at the temple door, और इस समय में जो गांव के जो कुत्ते हैं वो हमें बाहर निकलते ही टेम्पल के दरवाजे पर, मंदिर के दरवाजे पर ही मिल जाते थे। They followed us to our home, और वे वहां से हमारे घर तक हमारे पीछे आते थे, ग्रोलिंग, गुर्राते हुए, and fighting with each other, और एक दूसरे से लड़ते हुए। क्यों लड़ते हुए? For the chapatis we threw to them, उन चपातियों के लिए जो हम उनकी ओर खाने के लिए फेंकते थे, यानी फेंक करके जो हम उन्हें चपाती देते थे खाने के लिए, तो वो गुर्राते थे, एक दूसरे से लड़ते थे उन चपातियों के लिए कि भाई कौन चपाती खाएगा या कौन ज़्यादा खाएगा। When my parents were comfortably settled, जब मेरे माता-पिता अच्छी प्रकार से सेटल हो गए, कहाँ पर? इन the city, शहर में। दे सेंट फॉर, उन्होंने हमें बुलावा भेजा। That was the turning point in our friendship, और वही सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था हमारी फ्रेंडशिप का, मेरी और मेरी दादी की फ्रेंडशिप का वही सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एक, एक बच्चा है जिसके माता-पिता शहर में सेटल डाउन होने के लिए चले गए और वो अपने दादी के साथ लाइफ स्पेंड कर रहा है, अपना जीवन बिता रहा है, अपना बचपन बिता रहा है। अब स्टार्टिंग जहाँ होती है तो वहाँ पर लुक्स को लेकर के बहुत बात होती है कि दादी जो हैं वो दिखने में कैसी हैं। तो सिंगल वर्ड में कई बार कह चुका हूँ अभी, अ, चैप्टर के दौरान, अभी फिर कह देता हूँ, बहुत ज़्यादा वृद्ध हैं, इतनी वृद्ध हैं कि अब और ज़्यादा वृद्ध होने की या और ज़्यादा बूढ़ा होने की उनके पास स्कोप बचा नहीं है। जितनी बूढ़ी हो सकती हैं उतनी बूढ़ी हैं, उसके आगे अब कुछ नहीं बचा बूढ़ा होने के लिए, ठीक है। सॉरी टू से that, लेकिन चैप्टर ही ये कन्वे कर रहा है तो हम उस चीज़ को चेंज नहीं करेंगे, हमारे एग्जाम के लिए अच्छा नहीं रहेगा, ठीक है। हमारे लिए तो अच्छा रहेगा, हम चाहें तो अपने इमोशंस को सेटिस्फाई कर सकते हैं कि अरे सर ऐसा कैसा बोल रहे हो आप, नहीं, वो उतनी ही बूढ़ी थी जितनी वो हो सकती थी, उससे ज़्यादा और आगे स्कोप नहीं बचा बूढ़े होने का, ठीक है। तो अब उनकी वृद्धावस्था को हमने देख लिया, उनकी फिजिकल अपीयरेंस के बारे में हमने बात कर ली, दादाजी जो हैं उनका जो पोर्ट्रे है, उनकी जो चित्र है, उसको देख करके हम क्या अंदाज़ा लगा सकते हैं, हमने वो अंदाज़ा भी लगाया। साथ में हम लोगों ने बात की कि मेरा जीवन, मेरी लाइफ मेरी दादी के साथ कैसी चल रही थी। तो एक मॉर्निंग से लेकर आफ्टरनून तक का तो हमने देख लिया कि सुबह से लेकर दोपहर तक का क्या था, आगे का कोई बता नहीं रखा, आगे का कोई विवरण नहीं है कि शाम को क्या होता था, ठीक है। तो सुबह क्या है भैया, सो के उठने का काम है, उसके बाद नहाना धोना है, नाश्ता वाश्ता करना है। इसके समय में क्या होता था, प्रेयर चलती रहती थी, चलती रहती थी, केवल किस लिए, दादी क्यों बार बार प्रेयर बोलती रहती थी, ताकि मुझे याद हो जाए, ताकि वो मुझे सही से, अ, बाय हार्ट हो जाए, ठीक है। लेकिन मैंने कभी बॉदर नहीं किया उसे याद करने के लिए। वहाँ से हम लोग स्कूल जाते थे, दादी भी साथ में आती थी, क्योंकि स्कूल और टेम्पल जो है एडजॉइनिंग थे, अटैच थे, एक दूसरे से जुड़े हुए थे। मैं स्कूल चला जाता, दादी मंदिर चली जाती।
मैं अपनी पढ़ाई करता, दादी अपनी प्रार्थनाएं करती, अपने स्क्रिप्चर्स जो हैं धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करती। लौटते समय हम वापस साथ में आते, कुत्तों को रास्ते में रोटियां देते हुए आते। ठीक है गाइस, अब जो है जब माता-पिता जो हैं वो अच्छे से जाकर के सेटल डाउन हो गए शहर में, आराम से वहां पर रहने लगे, उसके बाद यहाँ पर हमारा ऑथर क्या कहता है, that was a turning point in our friendship. ये एक बहुत बड़ा मोड़ था हमारी जीवन में, यानी कि यहाँ से अब चीज़ें बदलने वाली है। शहरों का जो एटमॉस्फेयर है, गाँव का जो एटमॉस्फेयर है, गाँव की जो एजुकेशन है, शहरों का जो एजुकेशन सिस्टम है, उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अगर स्कूल में संस्कृत में प्रार्थनाएं पढ़ाई जा रही है तो दादी उसकी उस प्रार्थनाओं में मदद कर सकती है, लेकिन यहाँ पर तो साइंस, मैथ्स, ज्योग्राफी ये सब चलेगा तो देखते हैं क्या होता है। चले मैं सस्पेंस खत्म नहीं करूँगा। That was a turning point in our friendship. हमारी दोस्ती का सबसे बड़ा मोड़ वहाँ था। ऑल दो जबकि we share the same room, हम लोग एक ही रूम में रहते थे शहर वाले घर में भी। My grandmother no longer come to school with me. अब मेरी दादी माँ जो हैं वो मेरे साथ स्कूल नहीं आती थी। I use to go to an English school in a motor bus. मैं एक अंग्रेजी माध्यम के विद्यालय में पढ़ने के लिए जाता था, वो भी एक मोटर बस में, यानी बस में बैठ करके। There were no dogs in the street. वहाँ सड़कों पर कोई कुत्ते नहीं थे, थे तो भी हम लोग बस में जाते थे तो हमारे लिए इतने विजिबल नहीं थे। And she took to feeding, uh, sparrows. तो उसने क्या किया कि अब वो घर में जो रोटियां होती थी उनके छोटे-छोटे टुकड़े करके चिड़ियाओं को खिलाती थी। ठीक है, चिड़िया से वैसे हम लोग इंडिया वाले एक ही चीज़ समझते हैं, लेकिन अगर आप प्रॉपर उसका नाम जानना चाहते हैं तो गोरैया बोलते हैं उसे। ठीक है, जिसे हम चिड़िया बोलते हैं ना, उसका प्रॉपर नेम जो है गोरैया है। ठीक है, तो गोरैया जो है या चिड़ियाएं जो हैं उन्हें वो छोटे-छोटे टुकड़े करके अपने हाथों से रोटियों के खिलाती थी। इन द कोर्टयार्ड, हमारे घर के चौक में, ऑफ our city house, यानी कि हमारा शहर का जो घर है वहाँ पर जो गोद-, आ, जो चौक था उसमें वो इस तरीके से रोटियों के टुकड़े करके और चिड़ियाओं को खिलाने का काम करती थी। As the years rolled by, जैसे जैसे साल गुजरते गए, जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, we saw less of each other, हम एक दूसरे की तरफ कम ही देखते थे या कम ही एक दूसरे का ध्यान रख पाते थे, बात कर पाते थे। For some time she continued to wake me up. कुछ समय तक तो उन्होंने मुझे सुबह उठाने का जो काम था, सोते हुए को उठाने का काम तो जो था उसे जारी रखा। And get me ready for school, और मुझे स्कूल के लिए तैयार करने का काम भी जारी रखा। When I came back, और जब मैं वापस आता था, she would ask me, तो वो मुझसे पूछती थी, she would ask me, वो मुझसे पूछा करती थी, what the teacher had taught me, teacher ने, शिक्षक ने मुझे क्या पढ़ाया। I would tell her English words, और मैं उन्हें अंग्रेजी के वर्ड्स बताता था जो मैं स्कूल से पढ़ के आया हूँ।
And little things of western science, और पश्चिमी सभ्यता का जो विज्ञान है उसके बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें मैं बताता था। एंड लर्निंग, और जो भी मैंने सीखा है उस बारे में। The law of gravity, law of gravity के बारे में बताता था। आर्किमिडीज प्रिंसिपल, आर्किमिडीज के जो प्रिंसिपल्स हैं उनके बारे में बताता था। द वर्ल्ड बीइंग राउंड, ये बताता था कि दुनिया गोल है एटसेट्रा, यही सारी चीज़ें मैं उनको बताता था। दिस मेड हर अनहैप्पी, और इससे वो बहुत ही नाखुश हो जाती थी, मतलब वो ये सब सुनकर के उन्हें प्रसन्नता या खुशी नहीं मिलती थी। She could not help me with my lessons, और वो मेरे लेसन्स के साथ में जो भी पाठ या जो भी चीज़ें मैं स्कूल में पढ़ रहा था उसमें मेरी कोई भी मदद नहीं कर पाती हैं। यानी कि वो चाहती तो हैं कि स्कूल में मेरे जो भी चल रहा है या किसी ना किसी तरीके से एजुकेशन के बहाने ही सही, लेकिन मेरे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन के रहे, लेकिन स्कूल में मैं ऐसी चीज़ें पढ़ रहा था जिसमें मेरी दादी मेरी कोई मदद नहीं कर सकती थी, मेरे लेसन में कोई हेल्प नहीं कर सकती थी। She did not believe in the things they taught at the English schools and was distressed. उन्हें उन चीज़ों पर विश्वास नहीं हो रहा था कि इंग्लिश स्कूल में क्या ऐसी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, और इसी वजह से वो बहुत दुखी रहती थी या परेशान रहती थी। That there was no teaching about God and scriptures, कि वहाँ पर भगवान के बारे में या धार्मिक ग्रंथों के बारे में कुछ भी नहीं बताया जा रहा है, कुछ भी नहीं पढ़ाया जा रहा है। वन डे I announced, एक दिन मैंने उन्हें बताया, घोषणा करी, घोषणा तो क्या करी, बताया दादी को, that we were being given music classes, कि हमें अब म्यूजिक या संगीत से संबंधित कक्षाएँ दी जाएँगी। She was very disturbed, ये बात सुनकर के वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई। To her music had lewd, क्योंकि उनके लिए म्यूजिक जो है, संगीत जो है, वो बहुत ही बेकार सी, खराब सी चीज़ है। एसोसिएशन यानी कि खराब संगतियों से जुड़ी हुई चीज़ मानी जाती है। एक हिंदी में एक वर्ड आता है विलास या विलासिता, है ना, तो विलास या विलासिता का सूचक माना जाता है संगीत को, कि जहाँ व्यक्ति अपने जीवन को आनंदित करने का प्रयास करता है, संगीत का प्रारंभ वहाँ से होता है। ठीक है, तो गाँव में जो लोग होते हैं, जो पुरानी विचारधारा वाले लोग होते हैं, उनको समझ में नहीं आता है ना, उनका सीधा ये होना कि मैं, अ, सीखने जा रहा हूँ, तो वो सीधे ही बोले भाई भांड बनना है तो घर ही आ जा, <laughs> हैं, स्कूल क्यों जा रहा है। तो उनके लिए चीज़ें थोड़ी सी अलग हैं, ज़माना बदल गया है, things have changed in cities, लेकिन गाँव में अभी भी कहीं ना कहीं वो पुरानी विचारधारा कुछ लोगों के साथ रहती है। तो यहाँ पर दादी के साथ भी यही, अ, आप कह सकते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो रहा है कि वो चाहती तो हैं कि उनका जो पोता है वो अच्छे से अच्छी एजुकेशन ले, आगे बढ़े, अपने जीवन में अच्छा नाम करे, लेकिन जिस तरह से आजकल एजुकेशन सिस्टम सिटीज़ के अंदर चल रहा है वो दादी को रास नहीं आ रहा। दादी के लिए ये है कि ये सारी बेकार चीज़ें यार, नहीं करनी चाहिए। उनके लिए क्या है, it was the monopoly of harlots and beggars, यानी कि ये एकाधिकार है उन लोगों का जो बुरे लोग हैं या भिखारी हैं, भीख मांगने का काम करते हैं, and not meant for gentle folk, और भद्र लोगों के लिए, सज्जन पुरुषों के लिए, अच्छे लोगों के लिए संगीत वंगीत ये चीज़ें नहीं होती। She said nothing but her silence meant disapproval. उन्होंने कुछ भी नहीं कहा, लेकिन उनका साइलेंस जो था, उनका मौन जो था, उन्होंने कभी इस बात का विरोध नहीं किया कि तुम स्कूल में ये सब क्या बकवास पढ़ रहे हो या क्यों संगीत सीखने जा रहे हो, नहीं जाना तुम्हें, संगीत नहीं सीखना, तुम्हें म्यूजिक क्लासेस नहीं लेनी। उन्होंने कभी किसी चीज़ का विरोध नहीं किया, लेकिन उसके बाद में उन्होंने पूछना बंद कर दिया। वो बस मौन हो गई, शांत हो गई कि अब क्या चल रहा है तुम्हारी लाइफ में, just keep it to you, अपने तक रखो, मुझे मत बताओ, I am not interested, मुझे नहीं जानना। तो कहीं ना कहीं क्या हुआ, वो मौन हो गई और उनके मौन का अर्थ क्या था, डिसअप्रूवल, यानी कि जो कुछ वहाँ चल रहा था उसके स्कूल एजुकेशन के अंदर उनकी असहमति या अस्वीकृति थी उसके साथ। She rarely talk to me after that, वो बहुत मुश्किल से ही, कभी कभार ही, ना के बराबर वो उसके बाद मुझसे बात करती थी। यानी कि जब उन्हें पता चला ये सारी चीज़, उसके बाद उन्होंने मुझसे बात करना कम कर दिया या बंद कर दिया, उसके बाद ज़्यादा वो मुझसे बात नहीं किया करती थी। Only in the afternoons she relaxed for a while to feed the sparrows, यानी कि दिन भर वो क्या करती थी, केवल माला फेरती रहती थी, चुप रहती थी, और केवल दोपहर के समय में वो थोड़ा रिलैक्स करने के लिए आती थी, वो भी कब, जब वो चिड़ियाओं को फीड यानी खाना खिलाने का काम करती थी। When I went up to university, और जब मैं यूनिवर्सिटी में गया, जब मैं महाविद्यालय में गया, I was given a room of my own, मुझे अपना खुद का एक पर्सनल कमरा दे दिया गया। यानी कि अब तक क्या था कि मैं और दादी ट्वेल्थ क्लास तक एक ही साथ एक ही रूम में रहते थे, लेकिन अब मुझे अलग से कमरा दे दिया गया और दादी को एक सेपरेट रूम मिला। The common link of friendship was snapped, और हमारे बीच में एकमात्र जो लिंक बचा था कमरा, कि दिन भर कहीं भी रहो रात को जाना तो वहीं दादी के पास ही है, वो एकमात्र जो लिंक था वो भी चटक कर या झटका कर उसे भी तोड़ दिया गया। My grandmother accepted her seclusion, उन्होंने अपने एकांतवास को कि अब मुझे अकेले ही रहना है, इस बात को उन्होंने स्वीकार कर लिया था, एक्सेप्ट कर लिया था विथ रेजिग्नेशन, और मुझे समर्पित कर दिया था इस दुनिया को कि भाई ठीक है, अब तुम्हें जो करना है करो, तुम समर्पित हो मेरी तरफ से, और ये जो एकांतवास है, मुझे अकेले अब जो जीवन जीना है उसे मैं एक्सेप्ट करती हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। She rarely left her spinning wheel, wheel to talk to anyone, वो कभी मुश्किल से ही, स्पिनिंग व्हील क्या उनकी माला, जो भजन करने वाली, फेरने वाली जो उनकी माला थी ना, कभी मुश्किल से ही उसे छोड़ती थी किसी से बात करने के लिए। फ्रॉम सनराइज टू सनसेट, सूरज के उगने से लेकर सूरज के डूबने तक, by her wheel spinning and reciting prayers, यानी कि दिन भर उनका क्या चलता था, माला फेरते रहना और अपनी प्रार्थनाएं करते रहना, भगवान से अपने लिए या अपने परिवार के लिए प्रार्थनाएं करते रहना, यही काम दिन भर उनका चलता था, जहां वो दिन भर प्रेयर्स को ही रिसाइट करती रहती थी। While she sat in the veranda breaking the bread into little bits, hundreds of little birds collected around her, creating a veritable bedlam of chirpings. यानी कि यहाँ पे क्या है कि जब वो दोपहर के समय में बरामदा में बैठती थी, breaking the bread into little bits, और छोटे-छोटे टुकड़ों में रोटियों को तोड़ती थी, हंड्रेड्स ऑफ लिटिल बर्ड्स, यानी कि सैकड़ों की तादाद में छोटी जो चिड़ियाएं हैं, जो पक्षी हैं, कलेक्टेड अराउंड हर, उसके चारों तरफ इकट्ठे हो जाते थे, क्रिएटिंग अ वेरिटेबल, वेरिटेबल का मतलब होता है वास्तविक, और इस तरह का एक वातावरण बना देते थे जो वास्तविक बेडलम, बेडलम मतलब शोरगुल से भरा हुआ होता था, ऑफ चिरुपिंग्स, चिरुपिंग्स का मतलब ये है चहचहाट, चिपिंग्स भी आप बोल सकते हैं, चिरुपिंग्स का मतलब ये है चहचहाट से वो भरा हुआ होता था। Some came and perched on her legs, उनमें से कुछ चिड़िया आती थी और उनकी पैरों पर बैठ जाती थी, उनके घुटनों पर बैठ जाती थी। अदर्स ऑन हर शोल्डर्स, और कुछ चिड़िया आती थी वो उनके कंधे पर बैठ जाती थी। Some even sat on her head, और उनमें से कुछ चिड़ियाँ ऐसी भी होती थी जो आके उनके सर पे बैठ जाती थी। She smiled but never shooed them away, वो मुस्कुराती थी लेकिन उन्हें कभी भी शू भगाती नहीं थी। शू करना मतलब भगाना, ए नीचे हटो, हटाओ, कभी नहीं, ठीक है। आप में से अगर किसी के पास में कोई पेट, अ, बर्ड अगर होगी किसी के पास, जैसे मोस्टली लोगों के पास तोते होते हैं, है ना, बर्ड्स में ज़्यादातर मुझे लगता है मोस्ट कॉमन यही है। तो तोते जो होते हैं जब हम उनके साथ खेलते हैं तो उनकी हरकतें अपनी हरकतें होती हैं, उससे नाराज़गी नहीं होती। कभी यहाँ बैठ जाते हैं, कभी चढ़ने की कोशिश करते हैं, कभी कंधे पे बैठेंगे, कभी सर पे बैठेंगे, कभी कान को बाइट करने की कोशिश करेंगे, तो ठीक है, ये सारी चीज़ें इंसान को खुशी देती हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दादी जो हैं वो चारों तरफ से चिड़ियाओं से घिरी हुई हैं, तो खुशी है उन्हें इस बात की। चिड़ियाएँ उनके पास आ रही हैं, उनसे डर नहीं रही है, उनके साथ खेल रही हैं, कोई कंधे पे बैठ रही है, कोई पैर पे बैठ रही है, कोई सर पे चढ़ रही है, कोई इधर उधर उड़ रही है, कुछ आवाज़ें कर रही हैं। तो दादी को ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं, अच्छी लग रही हैं, she is enjoying it. It use to be the happiest half hour of the day for her. ये उनके लिए सबसे खुशी देने वाला आधे घंटे का समय हुआ करता था पूरे दिन भर में, यानी कि दिन भर में जैसा भी उनका जीवन चलता था, इस आधे घंटे में वो सबसे ज़्यादा खुश रहती थी। Well, when I decided to go abroad, जब मैंने विदेश जाने का फैसला किया फॉर फर्दर स्टडीज़, अपनी आगे की पढ़ाई के लिए, I was sure my grandmother would be upset.
मुझे लगा कि शायद मेरी इस बात से मेरी दादी माँ नाराज़ होंगी। I would be away for five years, क्योंकि मैं पाँच सालों के लिए जाने वाला था। And at her age one could never tell, और उनकी जो उम्र थी कोई भी नहीं कह सकता कि आगे क्या होगा। यहाँ पे जब कहा गया ना कि at her age one could never tell, never tell का मतलब क्या है कि कोई भी नहीं कह सकता था कि जब मैं वापस आऊँगा तो मैं इनसे मिल पाऊँगा या नहीं मिल पाऊँगा। यानी कि उनकी एज इतनी ज़्यादा हो गई थी कि वो पाँच साल तक जीवित रहेंगी, सर्वाइव कर पाएंगी या नहीं कर पाएंगी, ये कहना इम्पॉसिबल था, नामुमकिन था। She was not even sentimental, लेकिन वो थोड़ी सी भी भावुक नहीं हुई। मुझे लगा अपसेट होंगी या कहेंगी कि भाई कहाँ जा रहा है तू, तू आएगा उससे पहले तो मैं मर ही जाऊंगी, मेरे को छोड़ के क्यों जा रहा है। लेकिन वो ऐसा कोई लाड नहीं है भैया। She was not even sentimental, वो थोड़ी भी भावुक भी नहीं हुई। She came to leave me at the railway station, वो मुझे रेलवे स्टेशन पे ड्रॉप करने, छोड़ने भी आई। But did not talk और शो एनी इमोशन, लेकिन उन्होंने ना तो कोई भावनात्मक बात की और ना ही हाव भाव या आंसुओं के जरिए अपने किसी भाव को या भावना को दर्शाने की कोशिश की। Her lips moved in prayer, उनके होठ अभी भी प्रार्थनाओं में चल रहे थे। Her mind was lost in prayer, और उनका जो मन था, अंतर्मन या उनकी जो बुद्धि थी, उनका जो दिमाग था, वो पूरी तरीके से इंगेज था उनकी प्रार्थनाओं में। यानी कि दादी ने अपने आसपास एक ऐसा संसार बना लिया था कि वो प्रार्थनाओं में पूरी तरीके से इन्वॉल्व हो गई थी। तो ऐसी कंडीशन में जहां बार-बार इस चीज़ को कहा जा रहा है, अपनी लाइफ का बेस या अपनी जीवन की मूलभूत जो जड़ है वो उन्होंने प्रार्थनाओं को बनाया था, ना कि अपने आसपास के परिवार के जनों को। यानी कि पारिवारिक सदस्यों का अपना महत्व था, वे सभी अपने स्थान पे थे, लेकिन उनके लिए उनके जीवन का भी एकमात्र उद्देश्य बचा था केवल ईश्वर भक्ति, केवल भगवान की प्रार्थना करना और शांति से चले जाना। उसके अलावा उनके लाइफ में उनको किसी से किसी तरह की और कोई एक्सपेक्टेशन बाकी नहीं रही थी। ठीक है गाइस, तो उनका जो है केवल होठ हिल रहे थे, माइंड और सब ध्यान उनका कहाँ अपनी प्रार्थनाओं में लगा हुआ था। Her fingers were busy telling the beards of her rosary, telling का मतलब वही घुमाना, उनकी जो फिंगर्स थी, उनके जो उंगलियां थी वो भी बिजी थी केवल उसको अपने माला को फेरने में। Silently she kissed my forehead, चुपचाप शांति से उन्होंने मेरे माथे को, करम को चूमा, एक किस दिया। एंड when I left, और जब मैं वहां से निकला, I cherished the moist imprint as perhaps the last sign of physical contact between us. तो मैंने सावधानी से उसको ग्रहण किया और सावधानी से उसे महसूस किया। The moist imprint यानी कि गीलापन जो उनके होठों का मुझे महसूस हुआ था। एज परहैप्स मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि the last sign of physical contact, contact between us, कि ये एक शारीरिक रूप से स्पर्शता का मेरा शायद आखिरी मौका है जो हम दोनों के बीच में हुआ है। हाथ पकड़ना या अपनी दादी को गले लगाना या अपनी दादी को गालों पे हाथ लगाना, अब मैं अपने जीवन में आगे ऐसा कुछ भी नहीं कर पाऊँगा। ये शायद लास्ट कांटेक्ट है जो मेरे और मेरी दादी के बीच में हो सकता है, ठीक है, या हो सकता था। मुझे ऐसा उस दिन महसूस हुआ, but that was not so, लेकिन ऐसा नहीं था। आफ्टर फाइव ईयर्स, पाँच साल के बाद, I came back home and was met by her. मैं वापस घर आया, घर लौटा और मैं उनसे मिला। दादी सख्त जान है भाई, गलत मत सोचना। <laughs> तो पाँच साल के बाद भी मैं आया और उनसे मिला एट द स्टेशन, और मिला भी स्टेशन पे, यानी कि वो फिर से मुझे रिसीव करने के लिए आई थी। She did not look a day older, और वो एक दिन भी बूढ़ी नहीं लग रही थी, यानी कि पाँच साल के बाद आया फिर भी एक दिन भी बूढ़ी नहीं लग रही, बिल्कुल वैसी लग रही हैं जैसा ऑथर या राइटर उन्हें छोड़ कर गया था। Still she had, she had no time for words, लेकिन अभी भी उनका व्यवहार ऐसा ही था, बातचीत करने के लिए उनके पास समय नहीं था, शब्दों के लिए उनके पास समय नहीं था। And while she clasped me in her arms, लेकिन जैसे ही उन्होंने मुझे अपनी आर्म्स में, अपनी बाहों में भर लिया, I could hear her reciting her prayers, मैं केवल यही सुन पाया कि वो अभी भी अपनी प्रार्थनाओं को दोहरा रही हैं। Even on the first day of my arrival, बल्कि पहले दिन भी, जिस दिन मैं आया इंडिया में वापस, मेरा पहला दिन था, उस दिन भी यही था। Her happiest moment were with her sparrows whom she had fed longer and with frivolous rebukes. I could hear her reciting her prayers, मैं केवल सुन पाया वो अभी भी अपनी प्रार्थनाओं को दोहरा रही थी। Even on the first day, बल्कि आज पहला दिन जब है मेरे आने का, उसका सबसे खुशनुमाया, उसे प्रसन्न करने वाला जो क्षण था वो अभी भी वही था जो वो अपनी चिड़ियाओं के साथ में बिताती थी। हुम she fed longer, जिन्हें वह लंबे समय से भोजन खिला रही थी। And with frivolous rebukes, frivolous का मतलब निरर्थक, जो आप करना नहीं चाहते लेकिन फिर भी आप कर रहे हो। रिब्यूक्स का मतलब डांट फटकार, यानी कि जो चिड़ियाएं हैं उन्हें ना चाहते हुए भी, बिना मन के भी, ऐसे ही बस उन्हें डांट देती थी, अरे इधर मत आ, अरे कंधे से नीचे उतर, अरे बैठी रहे, अरे ऐसा कर ले। तो उनका ऐसा कोई मतलब नहीं है कि वो चिड़ियाओं को अपने पास से भगाना चाहती हैं या वो उनसे खुश नहीं है, लेकिन माइल्ड रिब्यूक्स या फिर ऐसे रिब्यूक्स जो आप करना नहीं चाहते, ऐसी डांट फटकार जो आप किसी को डांटना नहीं चाहते। जब दो तीन साल के छोटे बच्चे होते हैं ना, तो उनको रुलाने में ही मज़ा आता है, कई बार ऐसा हो जाता है, तो उनको ऐसे कर देते हैं, ए बदमाशी कर रहा है। अब वो इरादा वो नहीं है कि उन्हें पनिश किया जाए, लेकिन जस्ट मस्ती मजाक में उन्हें रुलाने के लिए इस तरीके से किया जाता है। तभी ये बिल्कुल सेम वही भाव है कि यहाँ पर वो डांट फटकार तो रही है उन चिड़ियाओं को, लेकिन उसका भाव नहीं है, उसका मन नहीं है वैसा कि उसे डांटे फटकारे या उन्हें चोट या पीड़ा पहुंचाए। ऐसा कोई दादी का भाव यहाँ पर नहीं है। In the, uh, या in the evening came over her, शाम के समय में उन्हें एक मौका मिल गया। She did not pray, और उस दिन शाम को उन्होंने प्रार्थनाएं नहीं की, मुझसे बात भी नहीं की। ऐसा नहीं है कि दादी प्रार्थनाएं नहीं कर रही है तो मुझसे बात कर रही है, ऐसा बिल्कुल मत समझना। पहले ही बोल दिया कि मेरे अराइवल के पहले दिन भी उन्होंने मेरे से बात बात करने की जहमत नहीं उठाई। बेटा पाँच साल कैसा रहा, खाने पीने की समस्या तो नहीं थी, वहाँ सब कुछ बढ़िया था ना, कोई दिक्कत तो नहीं हुई, कोई परेशानी तो नहीं हुई, कोई छोरी से ब्याह करे तो बता दे, कुछ नहीं, कोई मतलब नहीं है। शाम का टाइम जब आया, उनके अपने खुद के प्लान्स थे। She collected the women of the neighbourhood, उन्होंने अपने आसपास के पड़ोस से सारी औरतों को बुला करके इकट्ठा कर लिया। गॉट एन ओल्ड ड्रम, पुराना सा एक ढोल लिया, एंड स्टार्टेड टू सिंग, और गाना शुरू कर दिया। क्या गाया उन्होंने? For several hours she trumpeted the sagging skin of the dilapidated drum and sung of the home coming of warriors. यानी कि कई घंटों तक वो थपकी दे करके बजाती रही उस झोलदार, यानी कि जिस ऐसा ड्रम जिसकी, अ, जो स्किन है वो ढीली पड़ गई है, स्किन को, चमड़े को, ऑफ the dilapidated, जीर्णावस्था में यानी कि टूटा फूटे अवस्था में जो ड्रम था उसको, sang of the home coming of warriors, और योद्धाओं के घर आने के जो गीत होते हैं, घर वापसी के जो गीत होते हैं, उन्हें वो गाती रही। ठीक है, देखिए ये एक ट्रेडिशन है, आप लोग शायद आप लोगों में से जो रूरल से होंगे वो जानते होंगे कि जिस समय में जब योद्धा पहले युद्ध लड़ने जाते थे और वहाँ से जो जीत कर या हार कर भी वापस आ जाते थे, उनके स्वागत के लिए जो गांव के जो लोग हैं, जो औरतें हैं खासकर, वो उनके होम कमिंग के गीत गाया करती थी। अगर जीत के आए हैं तो उनको बधाई देने के लिए, हार के आए हैं तो अपनी हिम्मत ना हारें और फिर से एकजुट होकर के लड़ने के लिए तैयार हो जाएं, आगे के युद्धों के लिए तैयार करने के लिए, निराशा को दूर करने के लिए और खुशी को बांटने के लिए। हम अपने ट्रेडिशन में देखते हैं कि होम कमिंग ऑफ वॉरियर्स के गीत जो हैं वो गाते गाए जाते हैं या कई लोग गाते हैं। We had to persuade her to stop to avoid overstraining. हमें उन्हें राजी करना पड़ा, मनाना, अ, मनाना पड़ा कि वो अब रुक जाएं, अब वो और ना गाएं, अब वो और ढोल ना बजाएं। To stop avoid overstraining, ताकि उन्हें अत्यधिक तनाव या थकान ना हो जाए। That was the first time since I had known that, uh, I, I have known he that she did not pray.
जब से मैं उन्हें जानता हूँ, यानी कि शहर में आने के बाद से केवल वही एक मैंने दिन देखा जिस दिन वो प्रार्थना नहीं कर रही थी या जिस दिन वो प्रेयर्स नहीं कर रही थी। The next morning she was taken ill, और अगले ही दिन सुबह वो बीमार पड़ गई। It was a mild fever, ये बस हल्का सा बुखार था। And the doctor told us that it would go, और डॉक्टर ने हमें बताया कि जल्दी ठीक हो जाएंगे, हल्का सा बुखार है, चला जाएगा, दवाई दे दी। But my grandmother thought differently, लेकिन मेरी दादी माँ जो हैं वो अलग ही तरह से सोचती हैं। She told us, उसने हमें साफ बता दिया that her end was near, कि अब उसका अंत जो है वो करीब है। She said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life, और ये बात उन्होंने अपनी मृत्यु से कुछ ही घंटे पहले हमें बता दी थी। She said that since only a few, के उन्होंने हमसे कहा कि अब बस केवल कुछ ही घंटे बचे हैं कि जो मेरे जीवन का अध्याय है वो समाप्त होने वाला है। She had omitted to pray, उन्होंने प्रे के लिए छोड़ दिया। She was not going to waste any more time talking to us, यानी कि उन्होंने अपना बचा हुआ पूरा समय जो है वो प्रार्थनाओं के लिए छोड़ दिया कि अब वो हमसे बात करके अपना और टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती। तो वो अपने अंतिम क्षणों में क्या चाहती हैं, वो अपने अंतिम क्षणों में जितना भी समय उनके पास बचा है वो समय उन्होंने प्रार्थनाओं के लिए छोड़ दिया या प्रार्थनाओं के लिए समर्पित कर दिया। We protested, हमने इस बात का विरोध किया, बट she ignored, लेकिन उन्होंने नज़रअंदाज किया आर प्रोटेस्ट, हमारे किसी भी प्रकार के प्रकार के विरोध को। She lay peacefully in bed praying and telling her beads, वो शांति से अपने बेड पर, अपने पलंग पर लेटी हुई थी, प्रेइंग प्रार्थना कर रही थी, एंड टेलिंग हर बियर्ड्स, और माला के मोतियों को घुमा रही थी, आगे फेर रही थी। Even before we could suspect, इससे पहले कि हम उन पर आशंका जता पाते, हम उन पर शक करना कर पाते कि अभी ये हैं कि नहीं है, उससे पहले ही हर लिप्स स्टॉप्ड मूविंग, उनके होठ हिलना बंद हो गए। And the rosary fell from her lifeless fingers, और उनकी बेजान उंगलियों से उनकी जो माला थी वो नीचे गिर गई। A peaceful pallor spread on her face, एक शांति नुमा, बिल्कुल शांत भाव से जो एक पीलापन था या बेजान होने का जो भाव था वो उनके चेहरे पर फैल गया, on her face. And we knew that she was dead, और हम लोग भी ये जान चुके थे, समझ चुके थे कि अब इनकी मृत्यु हो गई है, she is dead, ये मृत हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। We lifted her off the bed and As is customary laid her on the ground हमने उन्हें बिस्तर से, बेड से उठाया, जैसा कि कस्टम है, जैसा कि रिवाज है कि मृत जो होता है उसे बेड पर नहीं सुलाया जाता, ज़मीन पे सुलाया जाता है। तो उसी रिवाज के तहत हम लोगों ने उन्हें ग्राउंड पर सुलाया, ज़मीन पर सुलाया and covered her with a red shroud और लाल रंग के एक कफन से हमने उनको ढका, एक साड़ी से हमने, कपड़े से हमने उन्हें ढका। After a few hours of mourning कुछ समय, कुछ घंटों विलाप करने के बाद, रोने के बाद, अपने पूर्वज के, पूर्वजों को खोने का दुख मनाने के बाद we left her alone to make arrangements हमने उन्हें वहाँ अकेला छोड़ दिया अपने अरेंजमेंट्स यानी कि आगे की जो उनकी विदाई की तैयारी करनी थी, उन सारी व्यवस्थाओं को संभालने के लिए। फॉर हर फ्यूनरल उनके अंतिम संस्कार की व्यवस्थाएँ देखने के लिए। इन द इवनिंग शाम के समय में we went to her room हम फिर से उनके कमरे में गए। विद अ क्रूड स्ट्रेचर एक अर्थी लेकर के क्रूड स्ट्रेचर का मतलब होता है बाँस की बना हुआ जो स्ट्रेचर होता है, जिसे हम लोग सामान्य सभी जानते हैं, अर्थी कहते हैं। उनके कमरे में हम गए to take her to be cremated और उन्हें वहाँ से लाने के लिए ताकि उनका दाह संस्कार या उनको अंतिम विदाई जो है चिता के रूप में दी जा सके, उनका शव दहन जो है वो किया जा सके। The sun was setting सूरज जो है वो डूब रहा था and had lit her room in veranda with a blaze of golden light और डूबता हुआ सूरज भी उनके कमरे को और पूरे बरामदे को एक क्षण के लिए ही सही, लेकिन गोल्डन कलर की, यानी कि स्वर्णिम जो लौ है, उससे रोशन करता हुआ गया। We stopped half way in the courtyard हम लोग जो चौक था उसमें आधे रास्ते पर रुके। All over the veranda and in her room right up to where she lay dead and stiff wrapped in the red shroud पूरे के पूरे बरमदा में, उनके कमरे में, जहाँ वो मृत लेटी हुई थी स्टिफ रैप्ड ढकी हुई सी इन द रेड श्राउड लाल रंग के कफन में थाउजेंड्स ऑफ़ स्पैरोज सेट वहाँ पर हमेशा कितनी रहती हैं? सैकड़ों की तादाद में, लेकिन आज हज़ारों की तादाद में स्पैरोज जो हैं, चिड़ियाएँ जो हैं sat secreted on the floor चारों तरफ़ फैली हुई थी, चारों तरफ़ बैठी हुई थी ज़मीन पर। देयर वॉज़ नो चिपर्पिंग किसी भी तरह की आवाज़ या चहचहाट वहाँ सुनाई नहीं दे रही थी। We felt sorry for the birds हम लोगों को बहुत बुरा लग रहा था उन पक्षियों के लिए, उन चिड़ियाओं के लिए जो दादी माँ से मिलने के लिए आई थी, उनके हाथों से कुछ खाने के लिए आई थी। And my mother fetched some bread for them और उन्हें देख करके मेरी माँ जो है वो उनके लिए कुछ रोटियाँ लेकर आई, ब्रेड उनके लिए लेके आई।
She broke it into little crumbs, उन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में उन्होंने तोड़ा। The way my grandmother used to, जैसा कि मेरी दादी माँ किया करती थी। And threw it to them, और उन्हें उनकी ओर फेंक दिया, उन्हें उनके खाने के लिए दे दिया। The sparrows took no notice, लेकिन स्पैरोज जो हैं, जो चिड़ियाएँ हैं, उन्होंने उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। Of the beard, of the bread, यानी कि उन रोटियों की तरफ या रोटी के टुकड़ों की तरफ। When we carried my grandmother's corpse, जब हम अपनी दादी माँ को, जब मैं अपनी दादी माँ के शव को लेकर जा रहा था ऑफ, वहाँ से बाहर, दे फ्लू अवे क्वाइटली, वो बिल्कुल चुपचाप शांति से वहाँ से उड़कर चली गई। Next morning the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin, और जो खाने के लिए उन्हें जो ब्रेड्स के टुकड़े दिए गए थे, अगले दिन जब स्वीपर, झाड़ू निकालने वाला व्यक्ति जब आया तो उसने उन सबको इकट्ठा किया और डस्टबिन में डाल दिया। जितनी भी ब्रेड वहाँ पर पड़ी थी, रोटी के जितने भी छोटे टुकड़े वहाँ पर पड़े थे, उन सबको उठाकर डस्टबिन में डाल दिया गया। तो ये हमारा चैप्टर है। I hope आप लोगों में से कई लोग ऐसे होंगे कि जिनको अपने आ, कुछ ऐसे दुख या कुछ ऐसी पीड़ाएं जो हैं याद आ गई होंगी, और अगर ऐसा किसी के साथ ना हो, लेकिन ये संसार का सत्य है, आप में से किसी के साथ भी कभी भी अगर ऐसा हुआ हो तो मेरी तरफ से I am sorry for your loss. आपके जो भी आपका भावनात्मक या परिवारजन के रूप में आपका नुकसान हुआ है उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। और उम्मीद करते हैं कि हम लोग कि जिस तरीके से जो इंसान की भावनाएं होती हैं, जिन्हें केवल महसूस किया जाता है, जिन्हें शब्दों में कह पाना कई बार बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ये इसी एक तरह का एक चैप्टर है कि जहां एक पोता अपनी दादी के बारे में जो कुछ महसूस करता है, जो कुछ उसे लगता है, सही है, गलत है, सच है, झूठ है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसका दृष्टिकोण है, उसका नज़रिया है, उसका व्यू है अपनी दादी के बारे में, ठीक है, उसको रिप्रेजेंट करने की या एक्सप्रेस करने की कोशिश कर रहा है कि किस तरीके से उनका बचपन उनके साथ बीता, जवानी के समय में या उसके स्कूल, जो सिटी स्कूल का टाइम है उस समय में किस तरीके से उनके बीच में दूरियां आ गई, अंत समय में किस तरीके से वापस नज़दीकियां हुई और किस तरह से उसकी दादी जो है वो हमेशा के लिए उसे छोड़कर चली गई। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमें बड़ा कॉम्प्लेक्स इमोशनल चैप्टर है, ये हमें देखने को मिलता है। अगर आप लोगों की लाइफ में कोई ऐसा एक्सपीरियंस रहा है जो आप लोग मेरे साथ Share करना चाहते हैं तो आप मेरे साथ Share कर सकते हैं। जैसा आप जानते हैं मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ one by one, all of them, ठीक है। तो आपके साथ अगर कभी ऐसा कोई एक्सपीरियंस हुआ है तो आप लोग मेरे साथ Share कर सकते हैं कि आप लोगों ने किस तरीके से बचपन बिताया है, या जिनके दादा दादी Thank God touchwood अभी भी हैं और वो अपने साथ दादा दादी के साथ जीवन बिताते हैं। तो कैसी आप लाइफ स्पेंड करते हैं उनके साथ और आप उनके लिए क्या वेल विशेष चाहते हैं, एक बार लिख करके हमारे साथ Share कीजिए। Thank you very much, आप लोगों ने बहुत ही पेशेंस से चैप्टर को सुना। I hope chapter आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। So keep learning, keep watching us. Thank you very much and take care of yourself. See you soon. Bye.